Hello friends, my name is Kushal Gupta और ये हमारी tenses की सीरीज चल रही है। I am an IELTS trainer, PTE trainer and a language trainer. इस वीडियो में हमने बात करनी है अपने Present Perfect Tense की। हम सिंपल प्रेजेंट टेंस की और प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस की बात ऑलरेडी कर चुके हैं। आप चैनल पर जा सकते हैं, यूट्यूब वीडियोस देख सकते हैं, वो पहले ही अपलोड हो चुकी हैं। इस क्लास के अंदर हमने बात करनी है, जैसे कि मैंने कहा है, Present Perfect Tense की। तो स्टार्ट करते हैं हम इसे। देखिए, अगर इसकी बात करते हैं तो पहले हमें समझना होगा कि Present Perfect Tense है क्या चीज। अब देखिए, बड़ी सिंपल सी बात है कि इसके नाम में आ रहा है परफेक्ट। अब इस परफेक्ट का अगर हमें मतलब समझ आ जाता है तो काफी हद तक हमें ये टेंस समझ आ जाएगा। बात हो रही है प्रेजेंट की, तो मतलब कुछ वर्तमान की बात कर रहे हैं। परफेक्ट का मतलब यहाँ पे है कि जिस चीज को आप बदल नहीं सकते, जो अभी कंप्लीट हो चुकी है। अगर कोई इंफॉर्मेशन आपके पास ऐसी है जो अभी कंप्लीट हो गई है, हो चुकी है, या किसी ने ये काम कर लिया है, कंप्लीशन हो चुकी है उस काम की, तो वो डन हो गया है, उसको अब आप बदल नहीं सकते। तो उस पर्पस के लिए हम यहाँ पे वर्ड परफेक्ट यूज करते हैं। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं कि किस तरीके से हमने यूज किया है इसे। देखिए, जैसे हमने एक हिंदी का सेंटेंस हम लेते हैं, राम क्रिकेट खेल चुका है। अब उसने पास्ट में खेलना शुरू किया था, लेकिन वो अब खेल चुका है, अब नहीं खेल रहा है। तो the work has been done, complete हो चुका है, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर सेंटेंस को हम क्या कहेंगे, Present Perfect Tense का ये सेंटेंस आपका होगा। सिमिलरली, सीता स्कूल जा चुकी है। सीता, किसी ने पूछा आपसे कि सीता कहाँ है, तो आपने कहा कि वो स्कूल जा चुकी है या सीता स्कूल चली गई है, ठीक है, वो काम हो चुका है, एंड के अंदर चुका है, चुकी है, ये वाली जब एंडिंग होती है तो आपको समझ जाना चाहिए कि जो आपका सेंटेंस है वो Present Perfect का है। हम क्लास अटेंड कर चुके हैं, हम क्लास अटेंड कर चुके हैं, हमने क्लास अटेंड करनी शुरू करी, हमारी क्लास अब खत्म हो चुकी है, हमने अटेंड कर ली है। तो एक काम शुरू हुआ और वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है, बट वो अभी कंप्लीट हुआ है और वो अभी की जो डेफिनेशन है वो ऐसा भी हो सकता है कि it may be कि आपसे कोई पूछे कि आपने एग्जाम कब क्लियर किया? मैं एग्जाम दो महीने पहले क्लियर कर चुका हूं। या क्या आपने खाना खा लिया है? हाँ, मैं अभी पंद्रह मिनट पहले खाना खा चुका हूं। तो आपको यह समझना होगा कि एक काम पास्ट में शुरू हुआ और स्पीकर के अकॉर्डिंग जो पर्सन अपनी बात को बताना चाहता है उसके अकॉर्डिंग अभी अभी खत्म हुआ है, लेकिन उस अभी अभी की डेफिनेशन वेरी करती है पर्सन टू पर्सन या जिस चीज की आप बात कर रहे हो उसके अकॉर्डिंग। ठीक है, अब इसको अगर इंग्लिश में कन्वर्ट करते हैं तो बड़ा सिंपल सा इसका रूल बनेगा, उसको हम देखते हैं। राम क्रिकेट खेल चुका है, Ram has played cricket. Sita school जा चुकी है, Sita has gone to market. हम क्लास अटेंड कर चुके हैं, वी हैव अटेंडेड क्लास। तो अब ये तो हमारे बन रहे थे इसके सिंपल से सेंटेंस। अब आगे अगर हम बात करते हैं, आगे अगर हम बात करते हैं तो हमें पता है कि जो हमारे सेंटेंस है वो हमारा सब्जेक्ट, वर्ब, ऑब्जेक्ट और कुछ केसेस में हम हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल भी करते हैं जब हम tenses का रूल पढ़ते हैं। तो बस अब हमें वही चीजों को फिर से आइडेंटिफाई करना है। ये सारी चीजें हम पहले ही ऑलरेडी दो क्लासेस के अंदर, जिसके अंदर हमने tenses का बेसिक पढ़ा था और सिंपल प्रेजेंट टेंस पढ़ा था और प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस के बारे में पढ़ा था, इन क्लासेस के अंदर हम डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ पे ज्यादा टाइम नहीं खराब करेंगे, आप वो वीडियोस भी देख सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे लिखा है कि राम, सीता और वी सब्जेक्ट हैं। सब्जेक्ट क्या थे? जो पर्सन काम करता है। यहाँ पे हमारी वर्ब क्या है? प्ले, खेलना हमारी वर्ब है। गो, जाना, अटेंड, क्लास को लगाना, ये सारी हमारी क्या है? वर्ब है। अब हमने ये बात भी करी थी कि हमारी जो वर्ब होती है उसकी तीन फॉर्म्स होती है, first form of verb, second form of verb, third form of verb. अब यहाँ पे एक अटेंशन देने वाली बात है, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात आती है, वो क्या आती है? इस पर्टिकुलर टेंस में प्रेजेंट परफेक्ट के अंदर हम वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करते हैं। We use the third form of verb whenever we are talking about present perfect tense. तो यहाँ पे जो आपका प्ले था वो किसमें मॉडिफाई हो गया है? प्लेड के अंदर। गो आपका मॉडिफाई हो गया है गॉन के अंदर। अटेंड आपका मॉडिफाई हो गया है अटेंडेड के अंदर। ठीक है जी, तो ये एक आपका सबसे इंपॉर्टेंट चेंज आता है इस पर्टिकुलर टेंस के रूल में कि आपको जो आपकी वर्ब है उसकी थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करना है, इस चीज का ख्याल रखना है इस पर्टिकुलर टेंस में। और एंड में तो आपका वही आएगा, ऑब्जेक्ट आएगा। क्रिकेट यहाँ पे आपका फर्स्ट सेंटेंस में था, मार्केट सेकंड सेंटेंस में था, क्लास आपका थर्ड सेंटेंस के अंदर आपका ऑब्जेक्ट था। ठीक है, अब बात करते हैं कंप्लीट रूल क्या बनता है इसका।
बड़ा सिंपल सा रूल बनता है इसका। सबसे पहले आपका सब्जेक्ट आ जाएगा, जैसे मैं फिर से अगर एक बार बता दूं आपको, जैसे हमने लिखा था राम, तो आपका ये राम क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया है। उसके बाद हमने कहा था हैज, तो ये हैज आपका ये हेल्पिंग वर्ब का काम कर रहा है यहाँ पे। उसके बाद आपका आ जाता है वर्ब की थर्ड फॉर्म और आखिरी के अंदर आपका आ जाता है ऑब्जेक्ट। तो ये रूल बनता है। अब यहाँ एक क्वेश्चन पुट होता है कि सर कौन सी सिचुएशन के अंदर हैज आएगा और कौन सी सिचुएशन के अंदर हैव आएगा। तो अब हम वही देखेंगे। देखिए ये भी, ये बात भी हम पहले की क्लासेस में डिस्कस कर चुके हैं कि जो हमारे सब्जेक्ट्स हैं वो भी दो टाइप के होते हैं, singular subject and plural subject. अगर हम बात करते हैं अब अपने सिंगुलर सब्जेक्ट की, तो सिंगल पर्सन की बात होगी, उसके साथ आपका आएगा हैज। और अगर हम बात करते हैं हमारे प्लूरल सब्जेक्ट की, मतलब एक से ज्यादा पर्सन्स की, तो हमारा क्या आएगा, हैव। तो ये एक डिफरेंस आता है जब हम बात करते हैं अपने टाइप ऑफ सब्जेक्ट की। तो अब आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि कौन सी सिचुएशन के अंदर आपका हैज आएगा एज अ हेल्पिंग वर्ब और कौन सी सिचुएशन के अंदर आपका हैव आना चाहिए as a helping verb. Exceptions, ये बात भी हमने पहले कर ली है कि जो हमारा आई है और जो हमारा यू है, ये दोनों हमारे एक्सेप्शंस रहते हैं। ये एक ऐसे आपके प्रोनाउंस हैं जो कहीं ना कहीं रूल्स नहीं मानते हैं, जो प्रॉपर सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए रखे गए हैं इंग्लिश में। तो ये क्या कहते हैं, आई कहता है कि मेरे साथ तो मैं हैव ही यूज करूंगा किसी भी कंडीशन के अंदर, अगर हम Present Perfect tense की बात कर रहे हैं। सिमिलरली हमें कहता है, यू भी कहता है, कहता है कि अगर मुझे आप एज अ सब्जेक्ट यूज कर रहे हो तो मेरे साथ जो आप हेल्पिंग वर्ब यूज करोगे Present Perfect tense में, तो आप उसको हैव यूज करोगे। ठीक है जी। तो ये हमारा था फर्क कि कौन सी सिचुएशन के अंदर हमें हैज यूज करना है और कौन सी सिचुएशन के अंदर हैव का यूज करना है। अब आगे अपनी वही चीज हम डिस्कस करेंगे कि हमें किस तरीके से रूल्स को मॉडिफाई करना है according to type of sentences, कि कौन सा सेंटेंस हम बात कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग क्या रूल में चेंज आएगा। इसके लिए मैंने आपको पहले भी बताया था कि हमारे पास चार तरह के सेंटेंसेस होते हैं। सबसे पहला हमारा होता है एफर्मेटिव सेंटेंस, और एफर्मेटिव सेंटेंस की अगर मैं बात करता हूं तो ये हमारा सिंपल सेंटेंस होता है जिसको हिंदी में हम पूर्ण विराम से एंड करते हैं और इंग्लिश में फुल स्टॉप से एंड करते हैं। तो इसकी तो एग्जांपल हम पहले ही कर चुके हैं, राम क्रिकेट खेल चुका है, Ram has played cricket. Sita school जा चुकी है, सीता हैज गॉन मार्केट। हम क्लास अटेंड कर चुके हैं, वी हैव अटेंडेड क्लास।
यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात आती है कि अगर आप अपने सेंटेंसेस को हिंदी में देखते हैं तो उनकी एंड में आपको एक कॉमन चीज ऑब्जर्व होगी, वो है चुका है, चुकी है, चुके हैं। अब जो ये आपका एंड हो रहा है, कहीं ना कहीं ये आपको इंडिकेशन देता है कि अगर आप अपने मन में, अपने दिमाग में एक सेंटेंस सोच रहे हैं जिसके एंड में चुका है आ रहा है, चुकी है आ रहा है, चुके हैं आ रहा है, तो डेफिनेटली आप बात किसकी कर रहे हैं, Present Perfect टेंस की। बट कुछ केसेस और भी डिस्कस होते हैं जिसके अंदर चुका है, चुकी है, चुके हैं डायरेक्टली नहीं आता, कुछ और भी हिंदी में एंडिंग होती है, उसको हम आगे डिस्कस करेंगे। तो डेफिनेटली आप आगे का रूल देखिए। तो इसका रूल तो हमारा वही है जी जो हम डिस्कस कर चुके हैं, subject plus has have plus verb की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। उसके बाद आता है जी हमारा नेगेटिव टाइप का सेंटेंस, सेकंड टाइप का सेंटेंस। नेगेटिव सेंटेंस मतलब इंक्लूडिंग नॉट। तो अब इसके अंदर क्या चेंज हो रहा है, राम ने क्रिकेट नहीं खेला है, Ram has not played cricket. तो इसमें बस नॉट का ही फर्क आया, बाकी सारा सेंटेंस सेम रहा है। या सीता बाजार नहीं गई है, Sita has not gone to market. हमने क्लास अटेंड नहीं किया है, we have not attended class. अब इसके रूल में मॉडिफिकेशन जो हो रही है वो तो हो रही है सिर्फ एक नॉट की, बट अग-, बट अगर आप ध्यान से समझें हिंदी के अंदर क्या चेंज हुआ है, ताकि आप जब सोच रहे हो सेंटेंस, एक नेगेटिव सेंटेंस सोच रहे हो तो आपको ज्यादा क्लैरिटी बने। पहले सेंटेंस का एंड हो रहा है खेला है, राम ने क्रिकेट नहीं खेला है, तो इस तरीके की एंडिंग भी आपकी Present Perfect टेंस में ही आती है। सीता बाजार नहीं गई है, गई है की सेंस बन रही है, तो अगेन ये भी आपका Present Perfect टेंस ही आ रहा है। We have not attended class, हमने क्लास अटेंड नहीं किया है, अगेन आ है, ये वाला सेंटेंस भी अगेन आपका Present Perfect टेंस के अंदर ही इंक्लूड हो रहा है। तो ये चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है Present Perfect टेंस में। मैक्सिमम केसेस में आपका चुका है, चुकी है, चुके हैं या लिया है, ये वाली फॉर्म के अंदर अगर आप सोच रहे हैं तो Present Perfect टेंस बन जाता है। बट और ज्यादा क्लैरिटी के लिए आपको ये भी ध्यान रखना है कि कुछ केसेस में ऐसी एंडिंग में भी आपका Present Perfect टेंस ही यूज हो रहा है। और रूल के अंदर तो मैंने बता ही दिया है आपको कि सिर्फ एक छोटी सी मॉडिफिकेशन हुई है, वो हुई है कि आपका सारा रूल सेम रहेगा जैसा आपका एफर्मेटिव सेंटेंस में रहा था, बस नेगेटिव में नॉट आपका यूज हो जाएगा। आगे बात करते हैं थर्ड टाइप ऑफ सेंटेंस की, जो आपका क्या है, इंटेरोगेटिव सेंटेंस। अब इंटेरोगेटिव मैं पहले भी बता चुका हूं कि इंटेरोगेटिव का मतलब है कि किसी से कोई क्वेश्चन को पूछना। तो इस सिनेरियो के अंदर, इस सिचुएशन के अंदर हम क्या काम करेंगे, अब आप पूछ रहे हो किसी से क्या राम क्रिकेट खेल चुका है, आपको नहीं पता है कि राम ने क्रिकेट खेला है या नहीं खेला है, तो आप पूछ रहे हो, तो इसके अंदर आपका सेंटेंस बन जाएगा has Ram played cricket. Similarly क्या सीता बाजार गई है, क्या वो जा चुकी है बाजार या वो गई है, इस सेंटेंस के अंदर आपने क्या बना दिया, has Sita gone to market. और एंड के अंदर क्या उन्होंने कक्षा में भाग लिया है, क्या उन्होंने क्लास अटेंड करी है या की है, तो इसके अंदर आपका सेंटेंस बन जाएगा हैव दे अटेंडेड क्लासेस। तो अगर आप रूल की तरफ ध्यान से देखते हैं तो रूल के अंदर बिल्कुल छोटा सा चेंज हो रहा है, और वो चेंज क्या है कि जो आपकी हेल्पिंग वर्ब हैज और हैव है ये कहीं ना कहीं आपकी सब्जेक्ट से भी पहले आ गई है और एंड के अंदर आपका आ गया है क्वेश्चन मार्क। सिर्फ ये एक चेंज हो रहा है और कोई चेंज नहीं है आपका जब आप बात कर रहे हो इंटेरोगेटिव टाइप ऑफ सेंटेंस की। और लास्ट टाइप ऑफ सेंटेंस आपका चलता है इंटेरोगेटिव नेगेटिव। अब इंटेरोगेटिव नेगेटिव के अंदर वो क्या बात कह रहा है, इंटेरोगेटिव नेगेटिव में क्या मतलब है, इंटेरोगेटिव क्वेश्चन पूछा जा रहा है, नेगेटिव नॉट की फॉर्म के अंदर भी एक सेंटेंस है, तो कहीं ना कहीं दोनों का कॉम्बिनेशन है, तो इसको हम क्या करेंगे, has Ram not played cricket, क्या राम क्रिकेट नहीं खेल चुका है, ये क्या राम ने क्रिकेट नहीं खेला है, तो क्वेश्चन भी पूछ रहे हो और नेगेटिव स्टाइल में पूछ रहे हो, तो नेगेटिव का नॉट आएगा और इंटेरोगेटिव का सब्जेक्ट से पहले आ जाएगा आपका हेल्पिंग वर्ब, मतलब सब्जेक्ट से पहले आपका आ जाएगा हैज और हैव। तो इस सिचुएशन में क्या होगा, has Ram not played cricket, क्या राम क्रिकेट नहीं खेल चुका है। सिमिलरली क्या सीता बाजार नहीं गई है, has Sita not gone to market, क्या उन्होंने कक्षा में भाग नहीं लिया है, have they not attended class. तो इसका फाइनल रूल आपका क्या बन जाएगा, has have plus subject plus not plus verb की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, और एंड में बिकॉज इंटेरोगेटिव है तो क्वेश्चन मार्क तो डेफिनेटली आएगा ही आएगा। तो फ्रेंड्स ये थी कंप्लीट रूल आपका Present Perfect Tense का, जिसके अंदर हमने सारे के सारे सेंटेंस टाइप में जो रूल की मॉडिफिकेशन होती है उसको भी डिस्कस कर लिया है। तो डेफिनेटली आप इस वीडियो को बहुत आराम से देखिए, इसको शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और जो भी लोग इंग्लिश सीखना चाहते हैं उनके साथ। And do not forget to subscribe this channel. Thank you so much.